बलेवुड इंडिस्ट्री में कई किस्से सुनने को मिलते हैं कुछ ऐसा ही एक किसा आज आपको संजीव कुमार की 89 बर्थे निवर्सरी 9 जुलाई सुनाने जा रहे हैं संजीव कुमार और नूतन के बीच का ये किसा मशूर है कि नूतन ने सब के सामने संजीव को थपड़ जड़ दिया था हाला कि नूतन ने उन्हें किसी घलत फहमी की वज़े से मांच दिया था दरसल हुआ ये था कि नूतन और संजीव कुमार की दोस्ती को किसी ने अफियर का नाम दे दिया था जिसकी वज़े से नूतन की शादी शुदा जिदंगी में खलबली मच गई थी बात उन दिनों की है जब नूतन का नाम फिल्म इंडिस्ट्री में फेमस था उस वक्त संजीव कुमार भी इंडिस्ट्री में चर्चा का विशेक बने हुए थे नूतन के बारे में एक बात कही जाती थी कि वो अपने को स्टार्स और सेट पर मौजूद लोगों से ज़्यादा बात नहीं करती थी उन्हीं दिनों संजीव कुमार को नूतन के साथ फिल्म देवी 1970 में साइन किया गया शुरुवात में नूतन और संजीव कुमार एक दूसरे से ज़्यादा बात नहीं करते थे लेकिन धीरे धीरे दोनों के बीच दोस्ती हो गई इसी दोरान दोनों के बीच जबरदस्त ट्यूनिंग चर्चा का विशेक बन गई थी इसी ट्यूनिंग को कुछ लोगों ने अपेर का नाम दे दिया